नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल अड़ा जॉब्स में जहां आपको मिलता है जॉब नोटिफिकेशन, फॉर्म फिलिंग और आंसर की से रिलेटेड लेटेस्ट से लेटेस्ट इंफर्मिशन आज मैं आपको तेलांगाना इस्टेड पब्लिक सर्विस कमिशन ने जो मैनेजर इंजिनियर पत की भरती के लिए नोटिफिकेशन निकाली है उसके बारे में बताने वाला हूँ आज मैं आपको इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड वेकेंसी, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एज लिमिट, फीस, सेलरी, इंपॉर्टेंड डेट और एक्जाम पैटन से रिलेटेड सारे डिटेल्स बताऊंगा आगे हम वेकेंसी के बात करें तो मैनेजर इंजिनियर का टोटल 93 पोस्ट है और अगर आपको इस पोस्ट की डिटेल्ड मेटर्क्स देखनी है तो आप ओफिशियल नोटिफिकेशन भी चेक कर सकते हैं जिसकी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी काउंट होगी और आपकी उम्र 18-34 साल के बीच होनी चाहिए रिजॉर्ड केटेगरी को यहां पर उप्युक्त एज रिलेक्शेशन भी दिया गया है जिसकी डिटेल्स जानने के लिए आप ओफिशियल नोटिफिकेशन भी चेक कर सकते हैं जिसकी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाक्स में दी हुई है आगे हम फीश की बात करें तो BC, SC, ST, PH, ESM और Unemployed Candidate के लिए फीश 200 रुपए और बाकी Candidate के लिए फीश 320 रुपए है जो कि आपको ऑनलाइन पे करना है आगे हम Salary की बात करें तो आपका Pay Scale 37,100 रुपए से 94,150 रुपए के ब आपका 16 माज 2020 से 30 अप्रेल 2020 के भी, फीश पेमेंट होगा आपका 16 माज 2020 से 30 अप्रेल 2020 के भी, Admit card डाउनलोड कर सकते हैं आप exam से एक week पहले और exam का date अभी declare नहीं किया गया है आगे हम selection process की बात करें तो यहाँ पर return test MCQ format में 450 माक्स का और interview 50 माक्स का होगा Return exam में paper 2 part में होगा, paper 1 में general studies and general ability का 150 question, 150 माक्स का और इसके लिए 150 माक्स का समय होगा और paper 2 में respective degree level का 150 question, 300 माक्स का और इसके लिए 150 माक्स का समय होगा आगे जो candidate return exam clear करेंगे उनका 50 माक्स का interview होगा तो दोस्तों आपका हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, अगर आपका इस notification से related कोई सवाल या सुझा होगा तो आप comment box के माध्यम से हमसे संपक कर सकते हैं, ऐसे ही job notification सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल अड़ा jobs को subscribe भी कर सकते हैं और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाना ना खूलें, धन्यवाद कर दो कर सकते हैं कर दोले हैं यंदे, बसे पन्यवाद कर दो यंदा